Hello Friends, Welcome to my YouTube Channel, मैं हूँ दिव्या शर्मा आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि बच्चों में केल्शिम की कमी के क्या कारण है किन कारणों से बच्चों में केल्शिम की कमी हो रही है और उस कमी को किस तरीके से पूरा किया जाए और सबसे फर्स्ट कि उसके लक्षन क्या है कई बार बच्चों में केल्शिम की कमी हो जाती है लेकिन पता ही नहीं चलता और वो आगे चलकर बहुत बड़ी बिमारी का रूप ले लेती है और बच्चों के लिए केल्शिम युक्त आहार कौन से है कैल्शिम एक ऐसा खनिज है जो हर व्यक्ति के लिए बहुत जरूरी है यह ने केवल बड़ों के लिए बलकि बच्चों के विकास के लिए बहुत जरूरी है अगर बच्चों में कैल्शिम की कमी हो जाए तो उन्हें शारीरिक विकास कम हो जाता है बच्चों के लिए एक ऐसी समस्या बन जाती है जो बच्चे इस्पेशली मा का दूद पी रहे उनमें कैल्शिम की कमी जादा देखने को मिलती है तो आज मैं आपको इसके बारे में डिटेल में बता रही हूँ बच्चों के लिए कैल्शिम क्यों आवश्यक है कैल्शिम चरीर के लिए सबसे महत्व पूरं तर्त्व होता है यह मास पेशियों को ठीक रखने का काम करता है तंत्री का तंत्र वे हर्दे के लिए बहुत आवश्यक है इसके इलावा कैल्शिम हड्डियों को विक्सित करने का काम करता है हड़ियों में द्रवे बनाके रखने का काम करता है जो पहला साल होता है बच्चे का उस टाइम बच्चे की बॉडी मास बढ़ता है इस दोरान उसके वजन में बढ़ोतरी होती है अगर बच्चे का बॉडी मास उचे तरीके से बढ़ रहा है तो समझ लीजिए बच्चे के अंदर केल्शिम की कमी नहीं इसके इलावा जानते हैं कि बच्चों में केल्शिम कितना होना चाहिए 6 महा से कम उमर के बच्चों में 200 mg इसके इलावा 6 महीने से 11 महीने के बच्चों में 260 mg 1 साल से 3 साल के बच्चों में 700 mg और 4 साल से 8 साल के बच्चों में 1000 Mg कैल्शियम होना चाहिए अब जानते हैं कि इस कैल्शियम की कमी के क्या कारण है जैसे कि हम बता चुके हैं छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी बहुत जादा हो रही है लेकिन उन्हें calcium की कमी की क्या कारण है ये जानने ने बहुत जरूरी है अगर जन्म के दोरान बच्चे में oxygen की कमी हो अगर मा को sugar हो यानि diabetes हो तो calcium की कमी हो जाती है एक साल से कम उमर की बच्चों को गाएं का दूद देने से हाइपोकेलसिमा एक समस्या है वो हो जाती है क्योंकि उसमें फासफोरस जादा होता है काये के दूद में और एक साल के बच्चे को अगर गाये का दूद पिलाया जाए तो उनमें केलशिम की कमी हो जाती है अगर बच्चे में विटामिन D की कमी है तब भी कैल्शिम की कमी हो जाती है इसके इलावा अगर बच्चे के जनम के समय उसमें कैल्शिम की कमी है तब भी कैल्शिम की कमी हो जाती है तो अब जानते हैं कि इस कमी के लक्षन क्या है कई बार समस्या ऐसी हो जाती है जिसे फेस करना मुश्किल हो जाता है कैल्शियम की कमी को जान लेना बहुत जरूरी है सबसे फस्ट अगर आपका बच्चा बहुत चिटचड़ा रहता है सेकिंड अगर उसकी मास पेशियों में दर्द रहता है एठन रहती है अगर बच्चे के हर्दे की गती बहुत धीमी है इसके इलावा अगर बच्चे को बुखार चटपट हो जाता है इसके इलावा अगर बच्चे के रत्चाप जो है वो बहुत धीमा है कैल्शिम की कमी का एक और भी लक्षन है वो ये की बच्चों के अगर दांत कम जोर है इसके इलावा कैल्शिम की कमी होने पर बच्चे रात के समय सही से सोते नहीं है उनको सिर में पसीना आता रहता है तो अब जानते हैं, ये थे लक्षन अब जानते हैं कि इस कमी को किस तरीके से पूरा किया जाए बच्चों की डाइट में सुधार करके हम कैल्शिम की कमी को पूरा कर सकते हैं अगर कैल्शिम की कमी जादा हो जाए तो आप डॉक्टर से मिलिए बच्चों में कैल्शिम की कमी होने पर उन्हें कुछ देर धूप में रखिए धूप में बहुत फाइदा होता है जादा का है तो आप उसे डाइरी का दूद दे सकते हैं, अगर आपके बच्चे को जनम के समय से ही हाइपो कैलसीमा है, तो अब जानते हैं ऐसे खादे पदार्थ, जो बच्चों के लिए कैल्शियम यूट, सबसे पहला है डाइरी उत्पाद, डाइरी उत्पाद कैल्शियम से दे सकते हैं, तीसरी चीज है सोया, सोया में काफी कैल्शियम पाये जाता है, आप इसका सेवन भी बच्चे को करवा सकते हैं, नेक्स्ट है बदाम, बदाम में भी भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है, आप अपने बच्चे को बदाम खिलाइए, पांच मी है ब्रोकल ब्रोकली का सेवन करना बहुत फाइदेमत है इसमें परचूर मात्रा में कैल्शियम होता है जो आपके बच्चे की कैल्शियम की जरूरत को पूरा कर देगा छे माँ है बीन्स बीन्स में भी बहुत सारा कैल्शियम होता है केल्शियम की कमी बीन्स खाने से भी पूरी हो जाती है साथमा है हरी सबजिया हरी सबजिया आपके बच्चे में केल्शियम की कमी को पूरा करती है इसमें पालक, केला, सरसो का साग इनमें बहुत सारा calcium होता है आपके बच्चे को खाने को जरूर देनी चाहिए इसके इलावा हरे मटर में भी बहुत सारा calcium होता है आप इसे बॉयल करके बच्चे को दे सकते है दालों में भी बहुत सारा कैल्शियम होता है, आप अपने बच्चे को पतली सी दाल का पानी पिला दीजिये, पतली सी दाल पिला दीजिये जाए नेक्स्ट है तिल के बीज, तिल के बीज में बहुत सारा कैल्शियम होता है, सरदियों के दिनों में मीठे मियंजनों में तिल डाल कर खिलाया जा सकता है इसके इलावा non-vegetarian जो हैं वो अंड़ा अपने बच्चे को दे सकते हैं अंड़े में बहुत सारा calcium होता है protein के साथ साथ इसके इलावा बच्चली और माज में भी calcium होता है आप वो भी अपने बच्चे को दे सकते हैं ये थी बहुत खास information क्योंकि आज कर बच्चों में calcium की कमी बहुत है और इसके लक्षन, कारण और इसका इलाज जा लेना बहुत जरूरी है अगर आपको ये information अच्छी लगी तो like जरूर करिएगा और अपने friends के साथ जरूर share करिएगा अगर आप कुछ पूछना जाते हैं तो अपने comments के दूर जरूर पूछिए आपके हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए stay healthy, always be happy thank you for watching my video, okay bye